अस्सलाम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है resisted Exercise. ये भी Kinesiology की बुक से लिया है जिसका नाम है the principle of exercise therapy by Deena Gardner, और ये उस बुक का chapter 5 है Active Movements. उस चैप्टर में हमने सारे Active Movements को डिस्कस किया था और फिर उसकी टाइप्स को डिस्कस किया था। हमने फर्स्ट थ्री टाइप्स डिस्कस कर ली थी और उन सारी वीडियोस को मैंने Kinesiology की प्लेलिस्ट में ऐड किया हुआ है और उस प्लेलिस्ट का लिंक ऊपर आपको कार्ड में शो हो रहा होगा, आप वहाँ से जाके उन वीडियोस को जाके देख सकते हैं। तो हम आज का अपना वीडियो जो लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो लेक्चर है हमारा वो है resisted Exercise के बारे में। ये Active Movements की जो फोर टाइप है resisted Exercise, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि resisted Exercise होता क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है। The forces of the resistance offered to the action of the working muscles are artificially and systemically increased to develop the power and endurance of the muscle. इसका मतलब है कि जो हम resistance, जो resistance एक फोर्स होती है, ठीक है, resistance मतलब किसी को आपने आ, आ, किसी के ऑपोजिट आपने फोर्स लगाना। कोई बंदा अगर को आ, किसी इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है तो आपने उसको आ, रोकना है कि वो उस डायरेक्शन में फोर्स ना लगाए, तो उसको हम resistance कहते हैं। तो resistance जो हम फोर्स है वो हम जो हमारे मसल्स हैं, वर्किंग मसल्स हैं, उनके एक्शंस को आ, के ऊपर हम resistance जो फोर्स है वो अप्लाई करते हैं। और muscles are artificially and systematically increase to develop the power endurance of the muscle. और जो ये हमारे पास resistance है हम इसको इंक्रीज़ कर सकते हैं आर्टिफिशियली और सिस्टमिकली, वो हमारी मर्ज़ी है। मतलब आप वो किसी मशीन से भी यूज़ कर सकते हो, या तो आप जो फिजियोथेरेपिस्ट है वो resistance प्रोवाइड कर सकता है और वो इंक्रीज़ भी कर सकता है। और जब जैसे जैसे आप resistance इंक्रीज़ करोगे तो क्या होगा, मसल मसल में power and endurance जो है वो इंक्रीज़ होगी, ठीक है। power जो है वो जो मसल में power का मतलब है कि उसमें जो मसल का जो साइज़ है वो इंक्रीज़ होगा, उसमें power इंक्रीज़ होगी। और endurance का मतलब है कि आप कितनी जो वेट है आप कितनी रिपीटिशन से वो उसको कर सकते हो विदाउट फटीग, मतलब आप बार बार उसको रिपीट कर सकते हो, उस वेट को आप बार बार लिफ्ट कर सकते हो और विदाउट फटीग का वो कितना आप कर सकते हो, उस वेट को कितना टॉलरेट कर सकते हो, ये endurance होता है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम resistance इंक्रीज़ करेंगे तो क्या होगा, power और endurance जो है मसल की वो इंक्रीज़ होती जाएगी, ठीक है। अब हम देख लेते हैं कि resistance जो प्रिंसिपल का resistance है वो क्या है, ठीक है। इसमें मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हुए। पहला पॉइंट ये है कि an external force resistance may be applied to oppose the force of muscular contraction. जो एक्सटर्नल फोर्स है, एक्सटर्नल फोर्स का मतलब resistance ही है, मतलब एक्सटर्नल फोर्स जो बाहर से कोई फोर्स लगती है उसको हम resistance कहते हैं। जो resistance हम अप्लाई करेंगे वो हमारे जो मसल कॉन्ट्रैक्ट हो रहे हैं, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन के ऑपोजिट वो resistance काम करेगी। जैसे कि आप मेरा हाथ जो है वो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो मैं resistance अप्लाई करूँगी ऑपोजिट टू दैट एक्शन कि वो आ, हमारा आर्म जो है, ये रिस्ट जो है वो ऊपर जा रही है लेकिन मैं resistance दे रही हूँ डाउनवर्ड, ठीक है। ये हमारे पास resistance की डायरेक्शन होगी। तो दूसरा पॉइंट ये है कि tension increases within the muscle and the muscle respond by increase in the power and hypertrophy, ठीक है। अब जब resistance आपने अप्लाई कर दी तो उसके बाद क्या होगा कि मसल में टेंशन इंक्रीज होगी, ठीक है। इन एरो का मतलब है कि इंक्रीज, ठीक है। अब टेंशन जब मसल में इंक्रीज हुई तो क्या होगा कि मसल फिर रिस्पॉन्ड करेगा। आप कोई भी चीज़ स्टिमुलाई देते हो, स्टिमुलस जाता है आपके मसल्स में, ब्रेन में, तो उसके रिजल्ट में क्या होता है, एक रिस्पॉन्स प्रोड्यूस होता है। तो क्या होगा, जब टेंशन इंक्रीज होगी मसल में तो एक रिस्पॉन्स प्रोड्यूस होगा और वो रिस्पॉन्स जो होंगे वो मसल प्रोड्यूस करेंगे और उन मसल्स में क्या होगा कि power डेवलप होगी और मसल हाइपरट्रॉफी हो जाएंगे। हाइपरट्रॉफी का मतलब कि उन मसल्स का साइज़ जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट जो है वो ये है कि जब भी हम इंट्रामस्कुलर टेंशन इंक्रीज़ होती है, इंट्रामस्कुलर टेंशन मतलब कि मसल के अंदर, इंट्रा मतलब इनसाइड, मस्कुलर मतलब मसल, टेंशन मतलब कि फोर्स जो है, टेंशन एक फोर्स है, ठीक है। जब मसल के इनसाइड या मसल के अंदर जब टेंशन इंक्रीज़ होती है तो क्या होता है कि मस्कुलर डेवलपमेंट इंक्रीज़ होती है। मस्कुलर डेवलप मतलब कि मसल्स में जो डेवलपमेंट है वो शुरू हो जाती है, यानी कि उसमें power इंक्रीज़ होगी या endurance इंक्रीज़ हो जाएगी, ठीक है। मस्कुलर डेवलपमेंट का मतलब power और endurance इंक्रीज़ होना है, ठीक है। जब आप टेंशन इंक्रीज़ करोगे तो वो power और endurance जो है मसल में इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन जब आप मैक्सिमम resistance अप्लाई करते हो, मैक्सिमम resistance आप अप्लाई करोगे तो ability of the muscle to over overcome it, ठीक है। जब आप मैक्सिमम resistance अप्लाई करोगे तो जो हमारे पास एबिलिटी मसल की इतनी होनी चाहिए, मतलब मसल हमारे इतने स्ट्रॉन्ग होने चाहिए कि वो आप जितना resistance अप्लाई करो वो उसको ओवरकम कर सकें, ठीक है। एग्जाम्पल ये है कि अब मैंने मैक्सिमम resistance अपने हाथ को, रिस्ट को दी है, ठीक है। अब मैं मैक्सिमम resistance अप्लाई करूँ, अब मेरे मसल्स जो हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग होने चाहिए कि वो इस resistance को बर्दाश्त कर सकें और उसको ओवरकम कर सकें, और वो जो मेरी रिस्ट है वो वो मूवमेंट कर ले आसानी से, मतलब मेरी रिस्ट जो है वो अपवर्ड मूव कर रही है तो वो आसानी से उस मूव कर ले। और क्या होगा, जब वो आसानी से ऊपर मूव कर जाएगी, जब वो resistance को ओवरकम कर लेगी तो क्या होगा कि मस्कुलर डेवलपमेंट है वो इंक्रीज़ हो जाएगी, मतलब कि power और endurance मसल में इंक्रीज़ हो जाएगी जब मसल की जो एबिलिटी है वो resistance को ओवरकम कर लेगी, ठीक है। ये आपने कॉन्सेप्ट ये याद रखना है।
आप देखो फोर्थ पॉइंट ये है कि आइसोटोनिक कंट्रैक्शन। इसका मतलब है कि जब हमने आइसोटोनिक कंट्रैक्शन करवा रहे हैं पेशेंट को तो उसमें हमने resistance कैसे देनी है। आइसोटोनिक का मतलब क्या होता है कि आइसो मतलब सेम और टोन मतलब जो मसल में टोन होती है वो, ठीक है। अब सेम टोन हमने मसल में रखनी है, ठीक है। अब आइसोटोनिक कंट्रैक्शन मतलब कि मसल में सेम टोन होनी चाहिए, बेशक मसल की लेंथ, लेंथ जो है इंक्रीज़ हो रही है डिक्रीज़ हो रही है, हमें उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन जो मसल के अंदर टोन है वो सेम रहनी चाहिए। तो हमने क्या उसमें resistance कैसे हम देंगे, हम उसमें resistance ऐसे देंगे, the resisting force applied to the maximum without interfering with the ability of the muscle, कि हमारी जो रेजिस्टिंग फोर्स है, जो हम resistance अप्लाई करेंगे वो मैक्सिमम ही होनी चाहिए, लेकिन जो हमारी मसल की एबिलिटी है वो इंटरफेयर ना करे। अगर मसल जो है वो इंटरफेयर करेंगे, मतलब अगर मसल जो है वो अपनी फोर्स लगाएंगे, मसल इतने स्ट्रॉन्ग होंगे तो वो उस resistance को ओवरकम कर लेंगे। तो मस और उसके बाद क्या होगा कि मसल्स में power इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी, endurance इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी और टोन इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी। लेकिन हमें टोन को इंक्रीज़ नहीं करना, हमने सेम टोन रखनी है। तो इसीलिए हमने resistance जो मैक्सिमम अप्लाई करनी है, लेकिन वो एबिलिटी ऑफ मसल को इंटरफेयर ना करे, ठीक है। अब हमारे पास फिफ्थ पॉइंट है कि आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। आइसोमेट्रिक का मतलब आइसो मतलब सेम और मैट्रिक का मतलब लेंथ, ठीक है। अब हमने जब हम कॉन्ट्रैक्शन करवा रहे हैं तो हमने आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन करवानी है, मतलब कि सेम लेंथ रखनी है, ठीक है। हमने टोन को, बेशक टोन चेंज हो रही हो, लेकिन जो लेंथ है वो सेम रहनी चाहिए, ठीक है। अगर लेंथन है मसल तो लेंथन रहना चाहिए, अगर शॉर्ट मसल, शॉर्टन मसल है तो शॉर्ट रहना चाहिए, ठीक है। तो हम उसके लिए हमने resistance जो अप्लाई करनी है वो ऐसे अप्लाई करनी है, resistance equals the muscle ability to maintain the hold hold. इसका मतलब है कि जब हम resistance जो अप्लाई करें वो एबिलिटी जो मसल की है वो दोनों इक्वल हो, resistance भी जो हो मसल एबिलिटी के इक्वल हो, ताकि वो जो होल्ड है वो हमारा मेंटेन रहे, ठीक है। जब हम resistance जो है मसल की एबिलिटी जो है उसके इक्वल लगाएंगे, जितनी मसल की एबिलिटी होगी उतनी अगर हम resistance लगाएंगे तो वो दोनों आपस में एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट करेंगे, ठीक है, क्योंकि दोनों इक्वल हैं। जब वो दोनों आपस में कैंसिल आउट करेंगे तो क्या होगा कि जो फिर कोई मूवमेंट नहीं होगी। जब कोई मूवमेंट नहीं होगी तो वो जो मूवमेंट है वो रुक जाएगी, होल्ड हो जाएगी, और जो हमारी जो मसल है वो लेंथन पोजीशन में रहेगा, या तो अगर हम शॉर्टन पोजीशन में रखा तो वो शॉर्टन पोजीशन में रहेगा, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है, वो होल्ड हो जाएगा एक तरह से। अब हम देख लेते हैं अपना नेक्स्ट पॉइंट। अब हमारे पास है five factors which contribute to the development of muscular efficiency, ठीक है। अब हमारे पास पांच फैक्टर्स हैं जो कि मसल एफिशिएंसी जो है हमारे पास मसल एफिशिएंसी, मसल की जो डेवलपमेंट है उसकी एफिशिएंसी को इंक्रीज़ करने में हेल्प करते हैं। वो फाइव पॉइंट्स क्या हैं, फैक्टर्स कौन कौन से, मस power, endurance, volume, speed of contraction, coordination. अब ये जो तीन पहले जो तीन है, power, endurance और वॉल्यूम, ये हमारे पास क्या करते हैं, build up by use of resistance exercise. और ये तीनों हमारे पास resisted Exercise की मदद से आ, हम इसको बिल्डअप कर सकते हैं, ठीक है। अब हम इन तीनों को वन बाय वन देखेंगे। पहला है power. It can be build up when the muscle work against the progressive resistance increase. ये तब हमारे पास जो power है वो तब डेवलप होती है जब तब बिल्डअप होती है जब हमारे पास जो मसल है वो अगेंस्ट काम कर रहा हो प्रोग्रेसिवली इंक्रीज resistance. जो हमारा मसल है वो ऑपोजिट काम कर रहा हो resistance के। जैसे जैसे हम resistance को बढ़ाते जाएंगे जो हमारा मसल है वो उसके अगेंस्ट काम करेगा। मतलब कि हमने पढ़ा है ना कि resistance जो है वो ऑपोजिट फोर्स लगाएगी मसल कॉन्ट्रैक्शन के, ठीक है। जिस डायरेक्शन में मसल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है उसके ऑपोजिट हम resistance फोर्स लगाते हैं, ठीक है। जैसे जैसे हम वो resistance को इंक्रीज़ करते जाएंगे वैसे वैसे मसल में जो है वो power इंक्रीज़ होती जाएगी। इसमें जो इसेंशियल फैक्टर है, जो हमें इम्पोर्टेंट फैक्टर वो ये है कि हमने मैग्नीट्यूड ऑफ the resistance का ख्याल रखना है। मैग्नीट्यूड ऑफ resistance का मतलब कि हमें resistance का देखना है कि हमने ज़्यादा लगानी है कम लगानी है, ठीक है। इसीलिए एसेंशियल फैक्टर जो है वो मैग्नीट्यूड ऑफ resistance है इसमें। और जो इसमें हम मेथड यूज़ करते हैं वो है high resistance low repetition exercise, ठीक है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें जो resistance का हमने मैग्नीट्यूड देखना होता है वो इसेंशियल फैक्टर है कि हमने resistance कितनी लगानी है। इसके लिए एक मेथड आया कि हमने हाई resistance लगानी है तो उसके साथ क्या होगा, लो रिपीटिशन Exercise. इसकी एग्जांपल मैं आपको ऐसे देती हूँ, high repetition low high resistance low repetition exercise की कि जैसे आप कोई हैवी वेट उठाता है कोई पेशेंट, ठीक है, कोई जिम जा रहा है तो वहाँ पे कोई हैवी वेट उसने उठाया तो वो उसको बार बार उसको लिफ्ट नहीं कर सकता उस वेट को, वो दो एक दफ़ा कर लेगा, दो दफ़ा कर लेगा, तीन दफ़ा, उससे ज़्यादा वो रिपीट नहीं कर पाएगा, जो उसकी रिपीटिशंस हैं वो कम हो जाएंगी। इसलिए जितना ज़्यादा वेट होता जाएगा उतनी ज़्यादा उसकी रिपीटिशंस कम होती जाएंगी। इसलिए जब हम हाई resistance Exercise करवाते हैं तो उसमें रिपीटिशंस कम होती हैं और वो क्या करवाती हैं, इन हाई resistance की वजह से जो होती है मसल में power इंक्रीज़ होती है। इसीलिए हमने एसेंशियल फैक्टर जो है वो मैग्नीट्यूड ऑफ resistance को कहा है कि हमने resistance के जो मैग्नीट्यूड है इसको ख्याल रखना है। और इसमें यही मेथड यूज़ होता है, high resistance low repetition exercise. ये आपने याद रखना है, ये एमसीक्यूज़ में आ सकता है कि power में हम कौन सा मेथड यूज़ करते हैं, ठीक है। अब endurance हम दूसरा पॉइंट देख लेते हैं। Endurance it develop in response to the repetitive contraction. ये डेवलप जब ये तब डेवलप होता है endurance जब हम रिपीटिव रिपीटिव कॉन्ट्रैक्शन कर रहे होते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया कि endurance होता क्या है। Endurance का मतलब कि आप बार बार वो Exercise रिपीट कर रहे हो विदाउट फटीग, मतलब आप बगैर थके उस बार बार उस Exercise को रिपीट कर रहे हो। तो यही है, जब endurance डेवलप कैसे होगी, जब आप रिपीटेड रिपीटिव कॉन्ट्रैक्शन करोगे, रिपीटिव मूवमेंट्स करोगे तब आपकी जो मसल में endurance इंक्रीज होगी। इसीलिए इसेंशियल फैक्टर जो इसमें है वो है नंबर ऑफ कंट्रैक्शन, कि हमने कितनी कॉन्ट्रैक्शन करनी है उस पर ये डिपेंड करता है, ठीक है। Endurance, इसमें मेथड कौन सा है, low resistance high repetition exercise. अब मैं इस मेथड के इस तरह एग्जांपल देती हूँ कि आप किसी ने, आप जिम गए हो तो आपने कम वेट उठाया, कम वेट आपने उठाया तो आप उस कम वेट को बार बार उठा सकते हो, मतलब आप एक से दो तीन चार पाँच छः दफ़ा आराम से उस वेट को उठा सकते हो क्योंकि वो कम वेट है। इसलिए जब आप लो resistance Exercise करते हो तो उसमें आप आसानी से रिपीटिशंस कर सकते हो। तो Endurance में हम क्या करवाएंगे, लो resistance रखेंगे ताकि हम हाई रिपीटिशन Exercise कर सकें और जो Endurance है मसल की वो इंक्रीज हो सके। अब थर्ड पॉइंट था वॉल्यूम। वॉल्यूम को हम कैसे कर सकते हैं, it can be observe और measured as an indication of hypertrophy. ये जो वॉल्यूम है सिर्फ इसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं और मेजर कर सकते हैं, हम इसको बिल्ड इस तरह से नहीं कर सकते, ठीक है। अब वो कैसे हम मेजर कर सकते हैं वो और उसको ऑब्जर्व करते हैं, वो हमें क्या बताता है कि हमें एक हाइपरट्रॉफी बताता है कि मसल में कितनी हाइपरट्रॉफी हुई है, मसल कितना साइज़ में इंक्रीज़ हुआ है। तो वॉल्यूम को अगर हमने मेजर करना है तो ऑब्जर्व करना है तो वो हमें हाइपरट्रॉफी का बताएगा कि वो कितना मसल जो है वो इंक्रीज़ हुआ है साइज़ में। Usually develop in proportion to power, जो और ये हाइपरट्रॉफी तभी होती है जब power इंक्रीज़ होती है, मतलब power डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हाइपरट्रॉफी की। अगर power इंक्रीज़ होगी तो हाइपरट्रॉफी भी इंक्रीज़ होगी, मतलब मसल का जो साइज़ है वो इंक्रीज़ होगा, ठीक है। It demonstrate progress to patient but not a reliable method. ये पेशेंट की प्रोग्रेस को तो हमें बताती है कि पेशेंट कितना प्रोग्रेस कर रहा है, जैसे जैसे उसका मसल इंक्रीज होगा हमें उसका वॉल्यूम नज़र आएगा, लेकिन ये सिर्फ डेमोन्स्ट्रेट पेशेंट की प्रोग्रेस को करते हैं, लेकिन ये एक रिलायबल मेथड नहीं है। अब इसके लिए एक नोट बुक में भी गिवन है कि skill in estimating the capacity of the muscle at every stage of the treatment and correct amount of resistance is the key note to success in use of resisted exercise. कि हमें स्किल आनी चाहिए जब भी हम resisted Exercise को यूज़ कर रहे हैं तो हमें उसमें एक स्किल आनी चाहिए कि हम, हमें पता हो कि मसल जो पेशेंट है उसके मसल की कितनी कैपेसिटी है, तो उस, उसके मुताबिक हम जो है resistance जो है हमने उसके मुताबिक resistance को अप्लाई करना है उसके मसल पे, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल है कि जैसे एक पेशेंट है उसकी मसल की कैपेसिटी इतनी नहीं है, उसके मसल बहुत वीक हैं, तो हमने जो resistance लगानी है वो हमें कितनी लगानी है, तो वो आ, ये हमें ये हमें स्किल आनी चाहिए जब हमने resisted Exercise को यूज़ करना हो कि हमें मसल की कैपेसिटी को पेशेंट की एस्टिमेट करना आना चाहिए ताकि उसके मुताबिक हम resistance को लगा सकें, ठीक है। अब हमारे पास कुछ छोटा सा एक पॉइंट है high resistance low repetition exercise के बारे में और लो resistance और हाई रिपीटिशन Exercise के बारे में। ये पॉइंट जो था ये टेक्निक ऑफ जो resisted Exercise है उसमें ये पॉइंट था, तो मैंने कहा मैं इसी में बता दूं क्योंकि हमने इसको अभी डिस्कस किया तो आपको ज़्यादा अच्छी समझ आएगी। High resistance low repetition exercise में हम क्या करते हैं कि फिर से मैं बता देती हूँ कि जब हाई resistance और लो रिपीटिशन Exercise में मैंने ये बताया कि जितना आप भारी वेट उठाओगे उतना ही आप रिपीटिशंस कम करोगे, ठीक है। हाई resistance और लो resistance Exercise में हम क्या करते हैं, it is suitable when muscle suffering from disuse as a result of traumatic injury. ये तब यूज़ होती हैं जब जो है मसल जो होता है पेशेंट का वो डिसयूज़ हुआ हो, मतलब कि वो काफ़ी टाइम से यूज़ ना हुआ हो, वो क्यों ना हुआ किसी भी ट्रोमेटिक इंजरी की वजह से, ठीक है। अब जैसे कि एग्जांपल है, फ्रैक्चर हुआ है तो हमें पीओपी लगा दी तो मसल जो है इमोबिलाइज हो गया, मतलब इमोबिलाइज का मतलब है वो किसी तरह मूवमेंट नहीं कर पा रहा, वो एक ही डायरेक्शन में रहेगा, तो हम उसमें ये वाली जो Exercise है हाई resisted Exercise वो कर सकते हैं विद और in connection with orthopaedic surgery, example meniscectomy. मतलब और दूसरा हम किस कंडीशन में कर सकते हैं, जब हम ऑर्थोपेडिक सर्जरी हुई है पेशेंट की उसके बाद हम ये ट्रेनिंग करवा सकते हैं high resistance low repetition exercise की, ठीक है। अब हमारे पास दूसरा है low resistance high repetition exercise. ये वाली हम कब करवा सकते हैं, इसमें ये मैंने बताया था कि जितना कम वेट होगा उतनी आप रिपीटिशन ज़्यादा कर पाओगे। ये वाली ट्रेनिंग हम किसमें करवा सकते हैं, more suitable for the weak और एल्डरली पेशेंट। ये उन पेशेंट के लिए है जो वीक जिनके मसल्स हैं और जो एल्डर पेशेंट है, whose muscles are less resilient than those of the young and strong, जिनके मसल्स कम रेजिलेंट हैं than the young and strong, मतलब कि जो एल्डर पेशेंट होते हैं वो ज़्यादा वेट नहीं उठा सकते, ठीक है, और जिनके मसल वीक हैं वो भी ज़्यादा वेट नहीं उठा सकते, इसलिए हम उनको कम resistance देंगे ताकि उनकी जो रिपीटिशंस हैं वो ज़्यादा हो सकें, ठीक है। अब फिर दूसरा पॉइंट ये है कि हम ये वाली Exercise जिनमें ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है उसके लिए भी ज़रूरी है। ऑस्टियोआर्थराइटिस में हमारे मसल्स जो होते हैं वो कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं, वीक होना शुरू हो जाते हैं, इसलिए वो अब वो जो वीक मसल्स हैं वो इतना वेट बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम लो resisted Exercise करवाएंगे। और जॉइंट चेंजेस और इफ्यूजन में हम ये करवाएंगे, लो रेजिस्टेंट रूमेटाइड आर्थराइटिस में हम ये वाली करवाएंगे। These exercise can be perform in any part of the range which is pain free. ये वाली जो दोनों Exercise है हम किसी भी रेंज में करवा सकते हैं जो कि पेशेंट के लिए पेन फ्री हैं, ठीक है। अब थर्ड जो लास्ट पॉइंट ये है कि the number of repetition may also be determined by desirability, contraindication, some condition, disease, fatiguing the neuromuscular mechanism. इसका मतलब है कि जो हम रिपीटिशंस करवा रहे हैं वो डिपेंड करता है कि पेशेंट की डिज़ायरेबिलिटी कितनी है, कि पेशेंट अगर करना चाह रहा है तो हम वो उसके रिपीटिशन को इंक्रीज़ कर सकते हैं, अगर वो नहीं करना चाह रहा है तो हम नहीं कर सकते। Contraindication in some condition and disease, कुछ कंडीशंस में जो नंबर ऑफ रिपीटिशंस होती हैं वो कॉन्ट्राइंडिकेशन होती है, वो नहीं करनी चाहिए, तो उसमें उस पर भी डिपेंड करती है रिपीटिशन। थर्ड पॉइंट ये है कि फटीगिंग द न्यूरोमस्कुलर मैकेनिज्म, जब हम मसल्स जो है वो फटीग हो रहे हों, थकावट पेशेंट को महसूस हो रही हो, तब भी हमें नंबर और रिपीटिशंस का ख्याल रखना चाहिए कि हमें कम करनी चाहिए, उस लिहाज से हमें कम करनी चाहिए। ये आज का हमारा टॉपिक था। अगर आपको इसमें से कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में उससे पूछ सकते हैं। Thank you so much.